हेलो एवरीवन, सबसे पहले सभी को सो सॉरी कल ब्लॉग नहीं डाल पाई because कि बहुत ज़्यादा मैं टायर्ड फील कर रही थी और बहुत ज़्यादा थक भी गई थी। तो ये कल का ब्लॉग है, आज दिन में मैं अपलोड कर रही हूँ और शाम को भी वीडियोज़ आएगी, तो प्लीज़ देखना ना भूलिएगा आठ बीस पे शाम को। और खूब सारा like comment share और प्यार दीजिए वीडियो को। तो ये शुक्रवार का वीडियो है, आज शनिवार और दोपहर के अभी दस, मतलब सुबह के हो रहे हैं दस, सॉरी। तो यहाँ जो ना पिछली वीडियो में मैंने बताया था ब्लॉग में कि मैं कुछ किराने के आइटम लाई थी, कुछ क्या बहुत सारा जो भी घर में लगता है सारा कुछ ख़त्म हो गया था, जो चीज़ थी उसको स्किप करके बाकी जो नहीं था, और रक्षाबंधन भी आ गया है तो इसके लिए मुझे सारा कुछ ले आना था, तो उसके लिए जो भी लेके आई थी मैं वो आप लोग के साथ दिखा रही हूँ। मतलब आप लोग के साथ वो सारे प्रोडक्ट नहीं दिखा रही हूँ, मतलब वो सारे सामान नहीं दिखा रही हूँ किचन के, बस ऐसे जस्ट मैं रख रही थी तो भाई ने थोड़ा सा ब्लॉग शूट कर दिया था, तो मैंने सोचा चलो डाल देते हैं दिन में। और दिन भर आ, कल वीडियो का वेट किया आप लोगों ने, कई लोग का कमेंट आया कि हम वेट कर रहे थे, लेकिन कोई बात नहीं, शॉर्ट वीडियो मैंने शाम में डाला था, उसको आपने प्यार दिया, thank you so much. तो यहाँ पे ना सारा कुछ सामान जो भी है मैं अगले ब्लॉग में आपको दिखाऊंगी, बट अभी ये रैंडम सा ब्लॉग है, आप लोग देख लो। और क्योंकि ना ये फिर रक्षाबंधन के बाद आता तो अच्छा नहीं लगता, इसके लिए मैंने आज दो वीडियो डालने का प्लान किया, जैसे कि कल है रक्षाबंधन, तो आप सभी को रक्षाबंधन की बहुत सारी शुभकामनाएँ। और जो भी भाई हमारे देखते हैं उनको लव you so much. ऐसे ही अपनी बहन को प्यार सपोर्ट और दुलार देते रहिए, ताकि मैं अपने माँ बाप का नाम रोशन कर पाऊँ और जो भी मैं चाहती हूँ अपने मम्मी पापा के लिए उतना कर पाऊँ। यहाँ पे पापा जा रहे थे अभी नहाने और आ, मैं भी अभी नहाई नहीं थी। मैं सुबह उठ के खाना बनाने के बाद ना ये सब करने लगी थी। खाने में मैंने बस रोटी और बैगन का भरता बनाया था, दाल मम्मी चा दाल चावल मम्मी ने बना दिया था। तो जब एक्स्ट्रा चीज़ें होती हैं ना घर में साफ़ सफाई की और ये सब काम, तो इसमें बहुत टाइम लग जाता है। तो उस दिन मैं खाना नहीं बना पाती हूँ, मम्मी बना देती हैं नहा के, बाकी ये सब काम मैं देख लेती हूँ, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है और मम्मी खड़ा होकर इतना देर तक काम कर नहीं पाती है। सिस्टर को भी अभी सर्दी बुखार जुकाम है, तो ये सब कुछ चीज़ें जो मैं मुझे खाली करके डिब्बों में रखनी थी वो रख रही थी। और ये कुछ चीज़ें जो है ये मैं <clears throat> बड़े वाले जो डिब्बे होते हैं ना जिसमें स्टोर करके हम सामान रख रहे थे उसमें रख देते हैं। जितना ज़रूरत का चीज़ है उतना ही मैं निकालूंगी, बाकी नहीं निकालूंगी मैं। और जो कंटेनर हमारे पास है जितना है उतने में मैं इन सब चीज़ को खाली करके रख दूँगी, बाकी जिसका ज़रूरत है उसी को ही निकालूंगी। और इतना बारिश आ रहा है हमारे वहाँ ना, क्या आ, मौसम का हाल चाल है आपके वहाँ, आप ज़रूर मुझे बताइएगा। तो इन सब चीज़ों में बहुत सारी चीज़ें थी और एक चीज़ मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब मिला था, क्योंकि ये है मंगरेल, इसमें ना अजवाइन भी मिक्स था, तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, जो जिस चीज़ में मंगरेल पड़ सकता है उसमें तो अजवाइन भी पड़ता है, कोई बात नहीं, अब क्या इसको चेंज करें। और जो ये कागज़ में आप लोग देख रहे हो सामान ना, इसमें छोटा छोटा चीज़ें हैं, मैं अगले वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर दूँगी। और मैंने किचन को बहुत ही क्लीन नीट एंड क्लीन कर दिया है, वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और सारा कुछ मैंने जो है अरेंज कर दिया है। बहुत ही टाइम लगता है, एक हाउस वाइफ ज़िंदगी जीती हूँ तो इतना तो करना पड़ेगा ही, क्योंकि और लड़कियों की जैसी मेरी life style बिल्कुल भी नहीं है तो सारा सामान यहाँ फटाफट से मैं खाली भी कर लूँगी और उसके बाद से इस ब्लॉग में आप लोगों से कुछ भी बात नहीं कर पाई हूँ। और देखिए सुबह झाड़ू लगा था, लेकिन ये सब सारा सामान निकालने के बाद इतना सारा सामान निकला हुआ है, इतना सारा कुछ कचड़ा कूड़ा निकला हुआ है। तो इस कूड़े को भी हम वेस्ट नहीं होने देते। जो पॉलीथीन, कागज़, प्लास्टिक जितना भी है ना, इन सबको इन सबको हम ना वो करते हैं, रख देते हैं इकट्ठा करके, ताकि जब आग जलाना हो ना तो काम आ जाए। और कुछ कुछ सामान जो था मैंने निकाल दिया था और डिब्बे भी मैंने अरेंज कर दिए थे। अब हमको धुलना था किचन, क्योंकि किचन भी बहुत गंदा हो रखा था। वैसे ये स्लैब और ये जो चूल्हा है वो तो रोज़ दिन साफ़ होता है, लेकिन ना सारे किचन को खाली करके, मतलब कि किचन का डीप क्लीनिंग करना था मुझे। और ये फाटक जो है ना, यहाँ पे ही सामने चूल्हा रखा होता है, तो जितने भी ऑयल के छींटे होते हैं सारा चला गया था और बहुत ही गंदा सा लग रहा था। थोड़ा सा नहीं ऑयली ऑयली सा थोड़ा सा महकने भी लगता है किचन अगर काफ़ी टाइम तक वो ना करो। और बरसात के टाइम में नहीं कर पाते हैं इतना, मतलब डीप क्लीनिंग फाटक वाटक धुल के। तो मैंने सोचा था क्यों ना आज खाना बन नहीं गया है और मैं भी अभी नहाई नहीं हूँ, तो ये सब काम फिनिश कर लेती हूँ, क्योंकि छोटे छोटे काम ना बहुत टाइम ले लेते हैं। इन इसको अब तो पाँच दस मिनट की वीडियो में इसको देख रहे हैं, लेकिन इसको करने में मुझे दो बज गया था। दो बजे मैं एक डेढ़ बजे दो बजे नहाई थी मैं, कुछ यही टाइम हो गया था, तो बहुत ही टाइम लगता है। किचन ही धुलने में मुझे डेढ़ घंटे लग गए थे, पूरा एक एक रगड़ रगड़ के, बड़े वाले ब्रश से छोटे वाले ब्रश से सारा कोना कोना ये फाटक में ही ज़्यादा टाइम लग गया था मुझे धुलने में, क्योंकि ना काफ़ी दिन से नहीं धुला हुआ था। उसके बाद मैंने नहा लिया था, आराम कर लिया था। फिर शाम का ये क्लिप है तो मैंने सोचा इसमें ऐड कर देती हूँ। कुछ भी बातें नहीं कर पाई आपसे, सिर्फ काम ही काम था शुक्रवार को। आज अभी ब्लॉग स्टार्ट नहीं करी हूँ, दस बज रहा है, अभी ब्लॉग स्टार्ट करूँगी। तो मैंने सोचा सबसे पहले इस वीडियो का एडिट करके और अपलोड कर दूँ ताकि इससे फ्री हो जाऊँ। फिर नेक्स्ट ब्लॉग जो आज दिन का रहेगा वो शाम में डाल दूँगी। और कल रक्षाबंधन है तो रक्षाबंधन का कल ब्लॉग आएगा। तो यहाँ पे ना देखिए किचन कितना क्लीन कर दिया है, मिरर देखिए कितना क्लीन। और ये सारा जो स्टिकर मैंने लगाया हुआ है ना, वॉल स्टिकर, इसको भी मैंने अच्छे से रगड़ रगड़ के साफ़ कर दिया था। फाटक देख सकते हैं, मैं दिखा रही हूँ अपनी कलाकारी, देखिए कितना क्लीन कर दिया है। और सारा ये ब्लैक हो गया था, कुछ भी बहुत धुंधला धुंधला सा बाहर दिखता था, इतना गंदा हो रखा था। सारे डिब्बे भी मैंने अरेंज कर दिए हैं, जो कि आज शाम के ब्लॉग में आप लोग को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे ना मैंने चढ़ा दिया कुकर और मैं बना रही हूँ हल्दी सरसों वाला जो सब्जी होता है, मतलब कि जो राई के मसाले वाले सब्जी होते हैं उसको। तो यहाँ मैंने लिया है मेथी दाना और ये मस्टर्ड ऑयल डाला हुआ है मैंने। और उसके बाद से इसको चटकने दूँगी, एकदम डार्क होने दूँगी मेथी को। और मेथी की क्वांटिटी थोड़ा सा इस मसाले में, इस मसाले की सब्ज़ी में ज़्यादा रहती है। तो जब मेथी चटक गया उसमें हमने डाला है केला और आलू। केले को मैंने गोल नहीं काटा हुआ है, थोड़ा सा ये लंबे शेप में कटा हुआ है। इसको अच्छे से भून लेंगे हम, जैसे कि एकदम से एक महक नहीं आता है भुनने के बाद, ऐसा भून लेंगे। उसके बाद से जो मसाले हमने पीस के रखे उसको डालेंगे। तो मसाले में मैंने लिया है जीरा और राई, जीरा, राई, मिर्चा, लहसुन और मैंने और भी एक्स्ट्रा मसाले थोड़े से डाले हैं, सब्ज़ी मसाला जो कि ऑलरेडी रेडीमेड मसाला था, बाकी मसालों को मैंने सिलबट्टे पे पीस लिया है। और उसके बाद नमक, और इसमें आप ना आमचूर पाउडर डाल सकते हैं या फिर आपके पास एक खटाई हो घर पे सुखाया हुआ उसको डाल सकते हैं। तो यहाँ सब्ज़ी हमारी भुन रही है, इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। और इसको ना रोटी और चावल के साथ, चावल के साथ बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ सब्ज़ी भुन गई है और इसमें डालेंगे नमक नमक के बाद डाल देंगे हम मसाले। तो क्या बोल रही थी, इस सब्ज़ी को ना चावल के साथ खाने में बड़ा मज़ा आता है। और इस मतलब मेरे वहाँ ऐसा है ना कि जो गरम मसाला वाला सब्ज़ी बनता है, जैसे कि जो गरम मसाले धनिया वाली सब्ज़ी बनती है, इसमें धनिया बिल्कुल भी नहीं पड़ता है। जो धनिया वाली सब्ज़ी बनती है ना, उससे गैस हो, गैस बनता है। तो इस मसाले वाली सब्ज़ी से ना गैस बिल्कुल भी नहीं बनता है, पता नहीं क्यों, लेकिन हमारे वहाँ मतलब मम्मी ऐसा कहती हैं कि ये वाला नुकसान नहीं करता है। गरम मसाला आप रेगुलर कई दिन खा लो ना तो थोड़ा सा होता है, एसिडिटी का प्रॉब्लम हो जाता है, लेकिन इस मसाले को अगर रेगुलर भी आप खाओगे ना तो बिल्कुल नुकसान नहीं करेगा। और थोड़ा उजाला था तभी मैंने खाना बना लिया था, क्योंकि ना टाइम का थोड़ा सा ये था कि मैं फ्री हो जाती, थोड़ा सा आराम करती, क्योंकि दिन भर बहुत ही काम किया मैंने। तो ये शाम का थोड़ा सा व्यू था, मैंने कैप्चर कर लिया है। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मुझे फॉलो करिए। आपके कोई क्वेश्चन हो तो वहाँ पे मैं आंसर देने का कोशिश करूँगी। और बारिश इतना आ रहा है ना कि कहाँ जाना मुश्किल है। और अभी थोड़ा सा शाम को ना दिन निकला था, मतलब दिन डूब रहा था, थोड़ा मौसम साफ़ हुआ था तो, तो मैंने थोड़ा सा रिकॉर्ड किया था। चलिए मिलते हैं नए ब्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर।